आज की मेरी इस वीडियो में मैं महलाओं को बताऊंगी उनके स्तानों के आपकार को बढ़ा करने का हो उपाई जिसकी मदद से को सिर्फ और सिर्फ दस दिनों के अंड़ ही अपने साइज को दुगना कर सकती है और ये उपाई क्या है कैसे इस्तमाल होगा इन सब चीजों की जानकारी के लिए आपको ये वीडियो अन तक देखनी होगी और अगर आप इस चैनल पर नए आई है और आप ने इस चैनल को अभी तेख सुब्सक्राइब नहीं दिया है तो मेरी आप लोगos रेक्वेस्ट है कि इस चैनल को सुब्सक्राइब करते और वैल आइकन को भी प्रेस करते ताकि आप हमारी आने वाली सभी वीडियो के अपडेट सबसे पहले हासे कर पाएं महलाओं की ये जो समस्या है वो 50% महलाओं में देखने को मिलती है और इसी बढ़ती हुई परिशानी को देखते हुए आज मैं ये उपाय आप लोगों के लिए लाई हूँ जिसके इस्तमाल से आप अब ये समस्या का हल निकाल सकती है और ये इतना जदा असरदार है कि आपकी ये कम सा इसकी चो समस्या है वो समय रहते दूर हो जाएगी वो भी कुछी दिनों के अंदर इसमस्या के से ना तो आपको कोई नुकसान होगा और ना ही आपके बहुत ज़्यादा पैसे खर्चूंगे इसमस्या के बारे में और ज़्यादा जाने से पहले मैं आपको सबसे पहले ये बता देती हूँ कि आपके साइस कम होने के क्या क्या कारण होते हैं देखे वैसे तो size कम होने के बहुत से खारण होते हैं लेकिन मैं कुछ main reasons के बारे में आप लोग से बात करती हूँ जिसमें से सबसे पहला reason है women's की body में estrogen hormone की कमी होना ये एक सबसे मुख्य कारण है जिसकी बचार से अकसर महिलामयोन का size कम रह जाता है क्योंकि जो estrogen hormone होता है वो आकार को बढ़ाने में मदद करता है और बाकी जो दूसरे reasons हैं वो है nutrition ठीक से ना मिलना, blood circulation proper ना होना hormonal imbalance जैसे सब ही कारण आपके शरीड की growth होने से रोगते हैं जिसकी वजह से आपका जो आकार है वो कम रह जाता है और शरीड की पूरी तरहासी growth भी नहीं हो पाती है पर इसका मतलब यह नहीं है कि आप अपने size को increase नहीं कर सकती है आपको बस अपने size को increase करने के लिए एक सही solution की सब्रत है और घरेलों नुस्खों से बहतर और क्या हो सकता है यह इतने ज़दा प्याउर होते हैं कि आपकी समस्यां को जिट से खतम कर देंगी और यह जो उपाई है वो आपके लिए बहुत ही आसान और असरदार भी होगा क्योंकि यह उपाई पहले से ही कई महिलाउं तर अस्तमाल किया जा चुका है जिसे इस्तमाल करने के बाद हर एक महिला ने इस नुस्खे को एक बेहती फाइरिमन नुस्खा बताया है इसलिए ही मैं आप लोगों को यह नुस्खा रेकमेंट कर रही हूँ चलिए तो मैं आपको बताती हूँ आपको इस नुस्खे को बनाने के लिए किन-किन इंक्रीटियंट की जरुवत पड़ीगी सबसे पहला जो इंक्रीडियंट है वो है आपका फैनल सीट्स यह इस नुस्खे का सबसे ज़ादा मेन इंक्रीडियंट है यहाँ पर मैं फैनल सीट्स ले ले रही हूँ क्योंकि जो फैनल सीट्स है वो आपके स्तन के टिशूस को इंप्रूव करती है और इससे आपके शरीर में एस्टोजन नामक हॉर्मून की मात्रा भी बढ़ती है इससे आपका जो साइस है वो नाचुरली इंक्रीज होता है अगर एस्टोजन आपके शरीर में बढ़ने लगा तो बस आप यह समझ दीजिए कि आपका जो साइस है वो खुद बखुद नाच्रली इंक्रीज होगा इसलिए estrogen को boost up करने के रहे मैं हापे fennel seeds ले रही हूँ और जो दूसरे ingredient है वो है share health अब मैं आपको बताती हूँ इसे बनाने की विठी अब हमें क्या करना है हमें सबसे पहले इस fan में एक लास पानी डाबना है अब हम लगए इसमें 1 teaspoon fennel seeds डालेंगे अब हम इसे अच्छी से उबलने देंगे जब तक इसका color change ना हो जाए और जो फैनल seeds की properties है वो पानी में अच्छी से ना मिल जाए अब हमने इसे छांग लिया है अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच शहेद अब हम इसमें शहेद को अच्छी से mix कर लेते हैं अब mix करने के बाद आपका इस जो नुस्खा है वो पूरी तरह से तयार हो चुका है अब आपको इस drink का daily seven करना है और धीरे धीरे आपका जो size है वो पूरी तरह से increase होने लगेगा यानि कि अगर आपका size 30 है तो वो बहुत ही असानी से इस drink की मदश से 32 हो जाएगा आपको बस इस drink का 7 लगा तर 15 से 20 दिनों तक करना है हमें comment करके जरूर बताए कि यह उपाय आपको कैसा लगा और अगर आपको इस उपाय से related कोई भी सवाल है या अगर आपको वीडियो में कोई suggestion देना है तो वो आप हमें comment करके बता सकते हैं और हमें comment करके जरूर बताए कि आपको यह वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी या नहीं लगी ताकि हम अपनी आने वाली वीडियो में आपके लिए सुधार कर पाए अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें इस वीडियो को उन सभी महिलाओं के साथ जरूर शेयर करें जो इस समस्या से परिशान है थैंक यू फो वाचिंग दिस वीडियो अगर आप सभी कोई वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले